Hello everyone, welcome to learningbook. Learningbook पे आप सभी का स्वागत है। Learningbook के इस वीडियो में हम 5 जनवरी और 6 जनवरी 2021 से संबंधित Current Affairs के महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। अपने क्वेश्चन के डिस्कशन की शुरुआत की जाए उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको Learningbook के किसी भी वीडियो से ज़रा भी फ़ायदा हो रहा है तो आप हमारी वीडियोस को लाइक करें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके, और कोई भी क्वेरी हो आप उसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। जो नए व्यूअर्स चैनल से पहली बार जुड़े हैं उनसे रिक्वेस्ट है वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दें, जिससे जो भी नई वीडियोस चैनल पे अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आप तक समय से पहुंच सके। आइए फिर शुरुआत करते हैं अपने आज के पहले प्रश्न के साथ। आज का पहला प्रश्न है, किस राज्य में जाति के स्टिकर वाले वाहन मालिकों के खिलाफ दंडात्मक कार्यवाही की जाएगी? ऐसा नया रूल बनाया गया है उत्तर प्रदेश के सरकार के द्वारा। क्या है ये जाति के स्टिकर वाले वाहन? आपने, अगर आप उत्तर प्रदेश से हो तो आपने ऐसा देखा होगा कि उत्तर प्रदेश में ही नहीं, ये पूरे इंडिया में काफ़ी चलन में है कि जो कार है उसका जो बैक साइड का शीशा होता है उस पर अपनी जाति लिखवाना या फिर नंबर प्लेट पे अपनी जाति लिखवाना, और ऐसा हर कास्ट वाले करते हैं। तो अब से अगर कोई ऐसा करता हुआ पकड़ा गया, यानी कि अगर आपके बाइक के नंबर प्लेट पर या कहीं पर भी आपकी जाति लिखी हुई है या फिर कार के पीछे वाले शीशे पर या फिर नंबर प्लेट पर आपकी जाति लिखी हुई है, तो आपके गाड़ी का, आपके व्हीकल का, आपके कार का चालान किया जाएगा पुलिस के द्वारा। ऐसा रूल बनाया गया है उत्तर प्रदेश की सरकार के द्वारा। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। और उत्तर प्रदेश सरकार ही पूरे इंडिया का पहला ऐसा राज्य है जिसने लव जिहाद का कानून बनाया है। यानी कि अगर कोई महिला या पुरुष कोई तथ्य को छिपाकर किसी महिला या पुरुष से शादी करता है तो फिर उसके खिलाफ भी दंडात्मक कार्यवाही की जाएगी लव जिहाद कानून के तहत। और हाल ही में मध्य प्रदेश ने भी लव जिहाद कानून को अपने यहाँ पास किया है। और ये क्वेश्चन मैंने आपको अभी जल्दी ही कराया है, एक या दो वीडियो पहले ही, कि कौन सा कौन सा राज्य हाल ही में लव जिहाद पर कानून बनाया है, तो उसका आंसर मध्य प्रदेश था। लेकिन पहला राज्य कौन है? वो उत्तर प्रदेश है। उत्तर प्रदेश ने ही जाति के स्टिकर वाले वाहन मालिकों के खिलाफ भी दंडात्मक कार्यवाही के लिए नया रूल बनाया है। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने किस शहर में देश की पहली ड्राइवर रहित मेट्रो रेल का उद्घाटन किया है? ड्राइवरलेस मेट्रो का उद्घाटन किया गया है प्रधानमंत्री नरेंद्र modi के द्वारा दिल्ली में। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। इससे पहले दिल्ली में ड्राइवरलेस मेट्रो का उद्घाटन 2017 में करा गया था, लेकिन वहां पे एक्सीडेंट हो गया था और कुछ टेक्निकल फॉल्ट आ गई थी। उसके बाद से फिर से उस पर काम किया गया और अब फिर से दोबारा ड्राइवर रहित मेट्रो का उद्घाटन किया गया और ये पूरा सक्सेस रहा।
ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। पूरे इंडिया में कुल 18 ऑपरेशनल मेट्रो हैं। और अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश में आगरा, मेरठ, गोरखपुर, हाल ही में इन तीन मेट्रो प्रोजेक्ट को अप्रूव्ड किया गया है यूपी गवर्नमेंट के द्वारा। और कानपुर का मेट्रो अंडर कंस्ट्रक्शन है, जबकि ऑपरेशनल मेट्रो कहाँ पे है? लखनऊ में है, उत्तर प्रदेश के। दिल्ली से मेरठ के बीच में एक रीजनल रैपिड ट्रांजिट सिस्टम नाम से सेमी हाई स्पीड ट्रेन चलाई जाएगी और ये भी अंडर कंस्ट्रक्शन है। ये पूरी दिल्ली से मेरठ की दूरी को कुल 80 मिनट में कवर करेगी ये train, regional rapid transit system. Next question है, आईसीआई आईसीसी ने किस पूर्व भारतीय कप्तान को दशक के ICC spirit of the cricket award से सम्मानित किया है? दशक यानी पिछले 10 सालों के लिए ICC spirit of the cricket award से सम्मानित किया गया है महेंद्र सिंह धोनी को। ये भारत के पूर्व कप्तान हैं। इन्होंने तीनों फॉर्मेट में इंडिया को टॉप लेवल पर पहुंचाया था। वर्ल्ड कप भी इंडिया ने इनके कैप्टनसी में जीती, फिर टी ट्वेंटी का वर्ल्ड कप भी इंडिया ने इनके कैप्टनसी में जीता और टेस्ट में भी इंडिया को एक ऊंचाई तक ले गए थे महेंद्र सिंह धोनी। उन्हीं को ICC spirit of the cricket award से सम्मानित किया गया। और ये दशक मतलब 10 सालों के ICC spirit cricket of the award से सम्मानित किए गए हैं। ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस फुटबॉलर को दशक के सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर के award Dubai globe soccer award से सम्मानित किया गया? देखो, दुबई ग्लोब सॉकर अवार्ड ये दिया जाता है जो 10 साल का सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर होता है उसे। ये अवार्ड दिया गया क्रिस्टियानो रोनाल्डो को। क्रिस्टियानो रोनाल्डो ये पुर्तगीज के फुटबॉल प्लेयर हैं। 2020 में 10 साल कंप्लीट होता है। देखो ये मतलब वन टू टेन फिर इलेवन टू ट्वेंटी, तो इसी वजह से देखो अभी आईसीसी ने भी 10 साल के लिए दशकों का आईसीसी स्पिरिट क्रिकेट का अवार्ड दिया महेंद्र सिंह धोनी को। और फिर यहाँ पे दशक के सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर का award Dubai globe soccer award दिया गया क्रिस्टियानो रोनाल्डो को। देखो ये तो अलग क्वेश्चन हो गया। दूसरा क्वेश्चन एक है कि फीफा ने किसे साल का सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर का अवार्ड दिया है? तो फीफा ने साल का सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर का अवार्ड इस बार मिला है फीफा के साल के सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर का अवार्ड रॉबर्ट लेवांडोस्की, ये पोलैंड के फुटबॉलर हैं।
और महिलाओं में फीफा का सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर का अवार्ड दिया गया है लूसी ब्रोंजे को, ये इंग्लैंड की फुटबॉलर हैं। देखो पिछले तेरह सालों से मेसी और रोनाल्डो दोनों के बीच अल्टरनेट होता रहता था, कभी मेसी को मिलता था कभी रोनाल्डो को मिलता था। तो ये तेरह सालों बाद पहला ऐसा मौका है जब मेसी या रोनाल्डो में से किसी को FIFA football player of the year का अवार्ड नहीं दिया गया। और इस बार 2020 का FIFA player of the football का अवार्ड दिया गया रॉबर्ट लेवांडोस्की को। और अगर क्वेश्चन आता है कि दशक के सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर तो क्रिस्टियानो रोनाल्डो। अगर आता है क्वेश्चन फीफा का फुटबॉलर ऑफ द ईयर का अवार्ड मेंस कैटेगरी में तो रॉबर्ट लेवांडोस्की। अगर आता है क्वेश्चन फीफा का फीमेल वीमेन का footballer of the year year award किसको दिया गया 2020 का, तो वो दिया गया लूसी ब्रोंजे को। ऑप्शन यहाँ पे इस क्वेश्चन का सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राज्य अमेरिका ने किस साल के अंत तक चंद्रमा पर पहला परमाणु रिएक्टर स्थापित करने की योजना तैयार करी है? यूएसए ने 2026 तक चंद्रमा पर पहला परमाणु रिएक्टर स्थापित करने की योजना तैयार की है। ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। और यूएसए ने भी एक और योजना तैयार की है कि यूएसए पहली बार किसी फीमेल, किसी वीमेन को भेजेगा चंद्रमा पर, जिस मिशन का नाम है आर्टेमिस मिशन। आर्टेमिस मिशन में 2024 में यूएसए द्वारा किसी फीमेल, किसी वीमेन को भेजा जाएगा चंद्रमा पर, और उसी दौरान यूएसए दोबारा किसी मेन को भी भेजेगा चंद्रमा पर, उसे फीमेल के साथ। ये यहाँ पे ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा डी। मून का ल्यूनर सरफेस पे अभी तक सिर्फ और सिर्फ तीन देश ने अपना स्पेसक्राफ्ट लैंड कराया है, यूएस यानी कि अमेरिका, रशिया और चाइना। और अगर चंद्रयान टू जो कि विफल रहा, ये हमारे देश का मिशन था मून के ल्यूनर सरफेस पर, तो अगर वो सफल होता तो इंडिया चौथा ऐसा देश होता जो कि मून के ल्यूनर सरफेस पे अपना स्पेसक्राफ्ट को लैंड कराने में सफल रहा होता, लेकिन चंद्रयान टू विफल रहा था। और इसी वजह से अभी तक सिर्फ तीन ऐसे देश हैं जिसने मून के ल्यूनर सरफेस पे अपने स्पेसक्राफ्ट को लैंड कराया है। देखो क्या होता है कि मून पे जो ग्रेविटी है वो काफ़ी कम है, इसी वजह से वहाँ पे कोई भी लैंडिंग आसान नहीं होती है। ग्रेविटी अर्थ के कंपेयर पे मून पे जी वन बाई सिक्स है, इसी कारण कोई लैंडिंग आसान नहीं होती है। और अब 2026 तक कौन-कौन से इसमें क्वेश्चन बने, देखो मैंने बताया आपको 2026 तक परमाणु रिएक्टर की स्थापना करेगा यूएसए चंद्रमा पर। दूसरा मैंने बताया कि 2024 तक एक आर्टेमिस मिशन के तहत पहली वीमेन को भेजेगा यूएस चंद्रमा पर, और साथ ही कोई मैन भी जाएगा। हालांकि मैन पहले भेजे जा चुके हैं चंद्रमा पर यूएस के द्वारा। और मून के ल्यूनर सरफेस पर स्पेसक्राफ्ट लैंड कराने वाले अभी तक सिर्फ तीन देश हैं, अमेरिका, रशिया और चाइना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय क्रिकेटर को दशक के सर्वश्रेष्ठ वनडे प्लेयर चुना गया है? दशक का सर्वश्रेष्ठ वनडे प्लेयर आईसीसी के द्वारा चुना गया है virat kohali को। ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। virat kohali हमारे अभी प्रेजेंट टाइम में ये वनडे और टेस्ट और टी ट्वेंटी तीनों फॉर्मेट के कैप्टन हैं। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल यानी आईसीसी का हेडक्वार्टर दुबई यूएई में है और इसके चेयरमैन ग्रेग बार्कले हैं और इसके सीईओ मनु शांघवे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने नौसेना किस देश की नौसेना ने आधिकारिक रूप से पनडुब्बी ins sindhuveer को प्रतिष्ठापित किया है? देखो, आईएनएस मतलब होता है Indian naval ship. Indian naval ship का में ये तो इंडियन नेवल शिप हो गया, फिर उसके जो आगे लिखा होता है वो उस शिप का नाम होता है। तो सिंधुवीर एक भारतीय शिप थी जिसे दिया गया है म्यांमार को। म्यांमार को ये अक्टूबर 2020 में सौंप दिया गया था, लेकिन म्यांमार ने इसे अब अपने वहाँ की नौसेना में शामिल किया है आधिकारिक रूप से। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अक्टूबर में दिया गया और दो महीने बाद म्यांमार ने इसे अपने वहाँ की नौसेना में आधिकारिक रूप से शामिल किया है। हालांकि म्यांमार ने इसका नाम बदल दिया है और ins sindhuveer का नाम म्यांमार ने यूएमएस मीनिए थिंगथू, यूएमएस मीनिए थिंगथू रखा है। और ये यूएमएस मीनिए थिंगथू या फिर आप कह सकते हो हमारा ins sindhuveer म्यांमार की पहली पनडुब्बी है। ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग द्वारा किस राज्य में मोनापा मोनापा हस्तनिर्मित कागज निर्माण इकाई की शुरुआत की गई है? खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग द्वारा मोनापा हस्तनिर्मित कागज निर्माण की इकाई शुरू की गई है अरुणाचल प्रदेश में। अरुणाचल प्रदेश के तवांग नामक स्थान पर एक स्थानीय पेड़ है वहाँ पे अरुणाचल प्रदेश में, वो सिर्फ अरुणाचल प्रदेश में पाया जाता है, जिसका नाम है शिंगू शेंग शिंगू शेंग। शिंगू शेंग की छाल से ही ये कागज़ बनाया जाएगा और ये हस्त निर्मित होगा। और इससे क्या फ़ायदा होगा? देखो, पहले हमारे इंडिया में हस्त निर्मित पेपर बनाए जाते थे, हस्त निर्मित कागज़ बनाए जाते थे और आपने कई सारी रफ़ का यूज़ किया होगा जो थोड़े मतलब उतने स्मूथ नहीं होते हैं, रफ़ पेपर का, वो हस्त निर्मित पेपर ही होता है। तो इससे एक तो रोज़गार का अवसर मिलेगा और जो हमारी पुरानी कला है, बिना किसी मशीनरी के हम पेपर बनाने की कला को जानते हैं, उसका फिर से वो पुनर्जीवित होगा। इसी वजह से खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग द्वारा मुनाफा हस्तनिर्मित कागज निर्माण इकाई की स्थापना की गई है अरुणाचल प्रदेश के तवांग नामक स्थान पर। और अगर बात की जाए पेपर की, कागज़ का आविष्कार किया गया चाइना के द्वारा। और खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग द्वारा पिछले वर्ष वाराणसी में एक टेराकोटा की स्थापना की गई थी। टेराकोटा मतलब क्या होता है कि जैसे देखो कुल्हड़, जो पकी मिट्टी होती है, पकी मिट्टी का कुल्हड़ या फिर और भी जो आते हैं गमले और पकी मिट्टी के दिए, ये सब जब फूट जाता है तो लोग रोडों पे फेंक देते हैं। तो इससे क्या होता है कि काफ़ी टाइम हो जाता है इसे मतलब मिट्टी में मिलने में, चूँकि ये पकी मिट्टी होती है। तो टेराकोटा ग्राइंडर लगाया गया था खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग द्वारा वाराणसी में। वहाँ पे क्या था कि इसमें जो पकी मिट्टी के जो भी सामान, खिलौने टूटे फूटे होते थे उसमें डाल दिया जाता था, तो फिर टे, टेराकोटा ग्राइंडर उसको ग्राइंड करके फिर से मिट्टी का रूप दे देता था और फिर उससे कोई मिट्टी का सामान बनाया जा सकता था। तो टेराकोटा ग्राइंडर लगाया गया वाराणसी में पिछले वर्ष, यानी कि 2019 की बात है, ये 2019 में लगाया गया था। और खादी एवं ग्रामोद्योग द्वारा मुनाफा मोनपा हस्त निर्मित कागज निर्माण इकाई की स्थापना की गई तवांग अरुणाचल प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने भारत के पहले पॉलिनेटर पार्क का उद्घाटन किया है? देखो भारत के पहले पॉलिनेटर पार्क का उद्घाटन किया गया है उत्तराखंड में। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। उत्तराखंड में हल्द्वानी नामक स्थान पे इस पार्क का उद्घाटन किया गया है। क्या मकसद है इस पार्क का? देखो इस पार्क के दो मकसद हैं। एक तो पहले जो पॉलिनेटर होते हैं उनको कंजर्व करना। अभी मैं बताता हूँ क्या होता है पॉलिनेटर, क्या होता है पॉलिनेशन। उनको कंजर्व करना यानी पॉलिनेटर को संरक्षण देना प्रमुख उद्देश्य है इस पार्क का। साथ ही साथ लोगों को अवेयरनेस, लोगों के अंदर पॉलिनेटर के प्रति अवेयरनेस हो और वो उस अवेयरनेस के साथ काम करें और पॉलिनेटर को जाने कि कौन-कौन सी चीज़ पॉलिनेशन का काम करते हैं और कैसे ये हमें फ़ायदा पहुंचाते हैं। इसी उद्देश्य के साथ पॉलिनेटर पार्क का उद्घाटन किया गया उत्तराखंड में। देखो अब पहले समझते हैं पॉलिनेशन क्या है। पॉलिनेशन मीन्स कि जो फूल, जो पौधे होते हैं उनमें मेल और फीमेल अलग-अलग प्लांट पे अगर है तो भी, और एक, अब देखो कई तरीके के फूल होते हैं। एक फूल होता है जिसमें मेल और फीमेल सेम फूल में होते हैं, एक ही फूल में। एक फूल ऐसे होते हैं जिसमें मेल, कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जिसमें मेल फ्लावर अलग और फीमेल फ्लावर अलग होता है, लेकिन वो एक ही प्लांट में होते हैं। और कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जिसमें मेल फ्लावर अलग और फीमेल फ्लावर अलग प्लांट में ही होते हैं। तो तीन तरह का हो गया। एक में मेल फ्लावर और फीमेल फ्लावर दोनों एक ही, मतलब मेल और फीमेल दोनों एक ही फ्लावर में होते हैं, ये तो अलग हो गया। इसमें पॉलिनेशन की उतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती क्योंकि मेल और फीमेल एक ही प्लांट, एक ही फ्लावर के अंदर है। अब अगर मेल और फीमेल दो अलग-अलग फ्लावर में है और एक ही प्लांट में है तो भी इनको पॉलिनेटर की ज़रूरत पड़ती है पॉलिनेशन के लिए। और फिर अगर दोनों अलग-अलग प्लांट में, मेल फ्लावर अलग प्लांट में, फीमेल फ्लावर अलग प्लांट में, तो फिर बिना पॉलिनेशन के तो बिना पॉलिनेटर के इनका पॉलिनेशन हो ही नहीं सकता। पॉलिनेशन क्या होता है? पॉलिनेशन मतलब कि रिप्रोडक्शन ऑफ प्लांट, प्लांट का रिप्रोडक्शन ही पॉलिनेशन कहलाता है। उसके लिए मेल फ्लावर का पार्ट और फीमेल फ्लावर का पार्ट मिलना जरूरी होता है। मेल फ्लावर में पॉलन ग्रेन निकलता है, पॉलन ग्रेन को हिंदी में पराग कण बोलते हैं। अब ये पराग कण को फीमेल फ्लावर की स्टिग्मा पर जाना होता है पॉलिनेशन करने के लिए। आप उसे अगर मेल में समझो, मतलब कि ह्यूमन में समझो, तो फर्टिलाइजेशन करने के लिए। तो परागकण जब फीमेल फ्लावर के स्टिग्मा पर पहुंचता है तो फिर वहां पे रिप्रोडक्शन की प्रक्रिया शुरू होती है प्लांट में। तो अब देखो, अगर दोनों फ्लावर अलग-अलग प्लांट पे हैं तो ये कैसे पहुंचे? देखो, एक जरिया विंड हो गया तो विंड भी पॉलिनेशन का काम करता है। फिर उसके बाद कई सारे तितलियां, कई सारे बीज, भौरे और कई सारी इवन बर्ड्स भी पॉलिनेशन का काम करती हैं। तो इन्हें जो पॉलिनेशन कराता है, यानी कि तितली आप बोल सकते हो, फिर ये बी, ये मधुमक्खियाँ, बर्ड्स, भौरे, ये सारे पॉलिनेटर हैं क्योंकि ये पॉलिनेशन का काम करते हैं। ये कैसे पॉलिनेशन का काम करते हैं? कोई मधुमक्खी है जो जाके बैठी पहले मेल फ्लावर पे, तो उसके पैरों में पॉलन ग्रेन यानी कि परागकण चिपक जाते हैं। फिर वो मधुमक्खी वहाँ से उड़ी किसी फीमेल फ्लावर पे जाके बैठी, तो वो परागकण वहाँ स्टिग्मा से फिर टच हो जाते हैं और फिर वहीं स्टिग्मा पे वो परागकण रह जाते हैं। ऐसे ही पॉलन ग्रेन स्टिग्मा तक पहुंचता है मधुमक्खियों की मदद से, तितलियों की मदद से, विंड की मदद से, वाटर की मदद से, मतलब ये सारी पॉलिनेशन की विधियां हैं। तो भारत का पहला pollinators park उद्घाटित किया गया, उद्घाटन किया गया है उत्तराखंड में। होप कि अब आप समझ गए होंगे इसके फ़ायदे क्या-क्या हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय तथा राष्ट्रीय जल जीवन मिशन और पेयजल और स्वच्छता विभाग के साथ किस राष्ट्रीय संगठन ने जल गुणवत्ता परीक्षण नवाचार चुनौती अभियान की शुरुआत की है? देखो, कुल आप तीन नेम तो देख रहे हो, वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय पहला, राष्ट्रीय जल जीवन मिशन दूसरा, तीसरा है पेयजल और स्वच्छता विभाग। ये तीनों मिलकर किसी एक चौथे के साथ, यानी कुल चार संस्थान मिलकर जल गुणवत्ता परीक्षण इनोवेशन चुनौती अभियान की शुरुआत की। मतलब ये जल की गुणवत्ता के परीक्षण करेंगे ये चारों संस्थान मिलके। तो तीन संस्थान तो क्वेश्चन में दिए हुए हैं, चौथे का पूछा गया है कि चौथा कौन है। तो चौथा जो संस्थान है वो है department for promotion of industry and internal trade, यानी कि उद्योग और आंतरिक व्यापार संबंधन संवर्धन विभाग। ये चारों मिलकर पानी की गुणवत्ता परीक्षण के लिए एक अभियान इन्होंने शुरू किया है। और department for promotion of industries and internal trade ये ministry of commerce and industries के अधीन कार्य करता है। यहाँ पे ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। 2024 तक राष्ट्रीय जल जीवन मिशन के तहत एक टारगेट सेट किया गया है कि प्रत्येक परिवार को 2024 तक पाइप्ड वाटर प्रोवाइड कराया जाएगा। पूरे इंडिया के प्रत्येक परिवार को पाइप्ड वाटर से कनेक्ट कर दिया जाएगा। यही है जल जीवन मिशन। जल जीवन मिशन का जो टारगेट ईयर है वो 2024 है और जल जीवन मिशन के तहत प्रत्येक परिवार को भारतवर्ष में पाइप्ड वाटर से कनेक्ट किया जाएगा, जिससे प्रत्येक परिवार को स्वच्छ वाटर पीने के लिए प्रोवाइड कराया जा सके। और जल गुणवत्ता परीक्षण के लिए जो अभियान चलाया गया है वो जल जीवन मिशन के जल जीवन राष्ट्रीय जल जीवन मिशन संस्थान के द्वारा, साथ ही साथ पेयजल और स्वच्छता विभाग के द्वारा और वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग के द्वारा चलाया गया है। ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिसंबर माह में आयोजित भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2020 IISF यानी कि इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल के छठवें संस्करण का क्या विषय था, जिसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने नई दिल्ली में किया, नई दिल्ली से किया। देखो, प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने इंडियन इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल का उद्घाटन वर्चुअल तरीके से किया और ये छठा संस्करण था। 2014 से ये शुरू किया गया है। इंडियाज़ इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल की शुरुआत 2014 से शुरू की गई, तो 2020 में इसका ये छठा संस्करण था और कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की वजह से ये पूरी तरीके से ये जो फेस्टिवल मनाया गया ये वर्चुअल तरीके से मनाया गया। और इसका जो इस बार का थीम था ये था आत्मनिर्भर भारत और वैश्विक कल्याण के लिए विज्ञान। मैं फिर से देखो रिपीट कर रहा हूँ, इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल का ये छठा संस्करण था। इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने वर्चुअल तरीके से किया और ये पूरा अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव, भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव भी पूरी तरीके से वर्चुअल तरीके से ही मनाया गया और इसका थीम था आत्मनिर्भर भारत और वैश्विक कल्याण के लिए विज्ञान। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोविड नाइन्टीन टीके के केंद्रीकृत मूल्यांकन के लिए प्रयोगशालाओं के छह वैश्विक नेटवर्क में से किस भारतीय संस्थान को मान्यता दी गई है? पूरे वर्ल्ड में कुल छः संस्थानों को मान्यता दी गई है जो कि कोविड नाइन्टीन की जो वैक्सीन बन के आएगी उसकी टेस्टिंग का काम करेंगे। इसमें एक भारतीय संस्थान को भी चयनित किया गया है। क्वेश्चन में उसी भारतीय संस्थान का नाम पूछा गया है। ये भारतीय संस्थान है translational health science and technology institute. Option C correct हो जाएगा। कहाँ पे स्थित है translational health science technology institute? ये स्थित है हरियाणा में। कुछ और बातें करते हैं कोविड नाइन्टीन से संबंधित। कोविड नाइन्टीन के लिए भारत में दो वैक्सीन को इमरजेंसी यूज़ की मान्यता दे दी गई है। इसका नाम है एक कोविशील्ड और एक कोवैक्सीन। कोविशील्ड इसे बनाया गया है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी और एस्ट्राजेनेका संस्थान के द्वारा, और कोवैक्सीन ये पूरी तरीके से इंडियन है, इसे बनाया गया है भारत बायोटेक के द्वारा। कोवैक्स कोविशील्ड जो वैक्सीन है इसको यूके और यूएस ने भी अपने वहाँ पे मान्यता दे दी है पूरी तरीके से इमरजेंसी यूज़ के लिए। यूके यूएस ने कोविशील्ड के साथ ही साथ फाइज़र की वैक्सीन को भी मान्यता दी है, और फाइज़र की वैक्सीन को मान्यता देने वाला मतलब डब्ल्यू एच ओ ने जिस वैक्सीन को मान्यता दी है वो फाइज़र की वैक्सीन है। तो अभी देखो कई सारे ऑप्शन खुल गए हैं, मैं पूरी चीज़ों को फिर से रिपीट कर रहा हूँ। पूरे विश्व में छः संस्थानों को मान्यता दी गई है जो कि टेस्टिंग का काम करेंगे, कोविड नाइन्टीन के जो वैक्सीन बन के आएंगे उनकी टेस्टिंग का काम करेंगे ये छः संस्थान। उसमें से भारत का एक संस्थान है, उसका नाम क्वेश्चन में पूछा गया है। ये है translational health science and technology institute जो कि हरियाणा में स्थित है। अब बात करते हैं कोविशील्ड और कोवैक्सीन की। भारत में दो वैक्सीन को इमरजेंसी यूज़ के लिए मान्यता दी गई है, एक है कोविशील्ड और दूसरा है कोवैक्सीन। कोविशील्ड को बनाया है ऑक्सफोर्ड और एस्ट्राजेनेका ने, और कोवैक्सीन को बनाया है भारत बायोटेक ने। भारत बायोटेक हमारे इंडिया की कंपनी है। कोविशील्ड जो कि ऑक्सफोर्ड और एस्ट्राजेनेका द्वारा बनाई गई है, इसका निर्माण करने का जो दिया गया है, जिसको दिया गया है वो है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया जो कि पुणे में है। तो 50% जो कोविशील्ड बनी बनाई जाएगी सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के द्वारा वो इंडिया में रहेगी, और 50% ऑक्सफोर्ड और एस्ट्राजेनेका जहाँ पे बोलेंगे सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया को वहाँ पे भेजना होगा। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया पूरे वर्ल्ड की सबसे बड़ी कंपनी है, वैक्सीन बनाने वाली कंपनी। और कोविशील्ड को यूके और यूएस ने अपने यहाँ पे भी इमरजेंसी इस्तेमाल के लिए मान्यता दी है। फाइज़र वैक्सीन को डब्ल्यू एच ओ द्वारा मान्यता दी गई है इमरजेंसी इस्तेमाल के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला मेगा leather park कहाँ पर स्थापित करने की योजना है? भारत का पहला मेगा leather park स्थापित किया जाएगा कानपुर में। कानपुर है उत्तर प्रदेश में। और इस leather park से गवर्नमेंट का ऐसा मानना है कि लगभग पचास हज़ार जॉब का क्रिएशन होगा और इससे डेढ़ लाख लोगों की आजीविका चलेगी। मतलब कि देखो, जॉब क्रिएशन अलग चीज़ होता है, आजीविका अलग चीज़ होती है। जॉब क्रिएशन जो डायरेक्ट जॉब करते हैं किसी संस्थान में, और आजीविका, अभी देखो leather park है तो वहाँ पे लेदर की ज़रूरत होगी, रॉ मटेरियल की ज़रूरत होगी, तो जो रॉ मटेरियल पहुँचाएंगे उनकी भी आजीविका इससे चलेगी। ऑप्शन ए इसीलिए करेक्ट हो जाएगा। लिथियम रिफाइनरी, भारत की पहली लिथियम रिफाइनरी, इसका, इसको लॉन्च किया गया है गुजरात में। और इंडिया का पहला सोलर पार्क भी कहाँ पे खोला गया था? गुजरात में। ये मैं क्यों बता रहा हूँ, देखो लिथियम रिफाइनरी का क्या मतलब है। लिथियम रिफाइनरी मतलब लिथियम का इस्तेमाल किया जाता है बैटरी बनाने में, और हमें पता है कि जो रिन्यूएबल एनर्जी है, जैसे हम सोलर एनर्जी से लाइट बनाते हैं तो उसमें बैटरी का काम लगता है और बैटरी में लिथियम का इस्तेमाल होता है। हालांकि लिथियम हमारे भारतवर्ष में नहीं पाया जाता है, लेकिन लिथियम हम मंगाएंगे ऑस्ट्रेलिया से इस लिथियम रिफाइनरी के लिए, जिससे अधिक से अधिक बैटरी का मैन्युफैक्चरिंग हो सके और हम रिन्यूएबल एनर्जी का इस्तेमाल अधिक से अधिक कर सकें। इसीलिए भारत की पहली लिथियम रिफाइनरी ये गुजरात में खोली गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Tata Indian Institute of Skills कहाँ स्थित है, जिसने हाल ही में कौशल भारत मिशन के तहत पहले बैच के लिए कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय के साथ कौशल परीक्षण पाठ्यक्रम की शुरुआत की है? Tata Indian Institute of Skills स्थित है मुंबई में। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अब ये इंस्टीट्यूट स्किल्ड फुल बनाएगी जो इंडिया के युवा हैं उनको, जिससे कि जो एम एस एम ई की स्थापना हो उसमें स्किल्ड युवा पहुंच सके और हम पूरे विश्व को स्किल्ड युवा दे सकें। इसी लक्ष्य के साथ टाटा इंस्टीट्यूट ऑफ स्किल्स अब कौशल भारत मिशन के तहत कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय के साथ कौशल परीक्षण पाठ्यक्रम की शुरुआत कर रहा है। टाटा का इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ स्किल्स स्थित है मुंबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने 2024 तक राज्य में गरीबों के लिए घर बनाने के लिए पेदाल पेदल दरकी इल्लू योजना की शुरुआत की है? मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, पेदाल दारकी इलू इस योजना की शुरुआत की है आंध्र प्रदेश सरकार के द्वारा। और इस योजना के तहत 2024 तक आंध्र प्रदेश सरकार जो गरीब जनता है उनके लिए घर बनाएगी। ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। कुछ इसी तरीके की योजना शुरू की गई है महाराष्ट्र गवर्नमेंट के द्वारा, लेकिन वो रूरल जो गरीब जनता है उनके लिए। महाराष्ट्र सरकार ने एक महा आवास योजना की शुरुआत की है, जिसके तहत 100 दिनों तक, 100 दिनों के अंदर आठ दशमलव आठ दो हाउसेस को गरीब जनता को देगी जो कि रूरल एरिया से संबंधित होंगे और इसकी डेडलाइन है फरवरी 2021। मतलब ये फरवरी 2021 में इसके 100 दिन पूरे हो जाएंगे और 8.82 लाख लोगों को घर मिलेगा महा आवास योजना के तहत महाराष्ट्र में। और प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी, देखो एक तो रूरल प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण होती है वो अलग है, जो मैं बात कर रहा हूँ वो है प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी। इसके तहत 2022 तक शहर में रहने वाले प्रत्येक व्यक्ति को अपना खुद का घर देने का लक्ष्य है सेंट्रल गवर्नमेंट का हमारे देश की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस संगठन ने आईटीआई छात्रों को कौशल विकास प्रदान करने के लिए कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय के तहत परीक्षण महानिदेशालय के साथ समझौता किया है? आईटीआई छात्रों को कौशल देने के लिए परीक्षण महानिदेशालय के साथ समझौता किया है माइक्रोसॉफ्ट और नेस्कॉम फाउंडेशन ने। ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। इससे क्या होगा कि जब ये स्किल्ड होके निकलेंगे तो जॉब में स्किलफुल व्यक्ति पहुंचेगा और एमएसएमई सेक्टर में बूम आने की संभावना अपने आप बढ़ जाएगी। आईटीआई का फुल फॉर्म क्या होता है? Industrial training institute. ITI का फुल फॉर्म होता है industrial training institute. Next question है, नेचर रिसर्च अंतर्राष्ट्रीय वैज्ञानिक प्रकाशन कंपनी। देखो एक संस्थान है जिसका नाम है नेचर रिसर्च अंतर्राष्ट्रीय वैज्ञानिक पब्लिकेशन कंपनी। इसने एक इंडेक्स जारी किया, नेचर इंडेक्स 2020 आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस नाम से। अब क्वेश्चन ये है कि इसमें इस इससे इंडेक्स में इसने बताया है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे सबसे अधिक प्रकाशन वाले देश कौन-कौन से हैं, 25 देशों के नाम हैं। इसमें भारत की क्या रैंक है ये क्वेश्चन पूछा गया है। भारत की रैंक है तीसरी, यानी कि 2020 में भारत ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे सबसे अधिक प्रकाशन किया है अपने देश में। और पहले स्थान पे है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे प्रकाशन करने में चीन, दूसरे स्थान पे है अमेरिका और तीसरे स्थान पे है हमारा भारत, तीसरे स्थान पे है। तो ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा सी। भारत का पहला कौन सा संस्थान है जिसने कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे कोर्स शुरू किया? वो है I T I I T Hyderabad. I I T Hyderabad, Indian Institute of Hyderabad Bharat का पहला ऐसा संस्थान है जिसने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे अपने वहाँ पे कोर्स को शुरू करा है। ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ई संपदा ऐप का उद्देश्य क्या है जिसे वस्तुतः आवास और शहरी मामलों के राज्य मंत्री द्वारा लॉन्च किया गया? ई संपदा ऐप का उद्देश्य है, मेन जो इसका उद्देश्य है ये है भारत सरकार की संपदा सेवाएं प्रदान करना। क्या है ये, पहले तो ये जान लेते हैं किसने लॉन्च किया। आवास एवं शहरी मामलों के राज्य मंत्री ये कौन है? ये हैं हरदीप सिंह पुरी। हरदीप सिंह पुरी ने ई संपदा ऐप को लॉन्च किया है। क्या है इसका मुख्य उद्देश्य? इसका मुख्य उद्देश्य है भारत सरकार की संपदाएं सेवाएं प्रदान करना, उसके लिए एक ई प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कराना। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। इससे क्या होगा, एक तो देखो ई संपदाएं क्या होती हैं, मतलब आप सोचो कि आपको गवर्नमेंट के जो फ्लैट्स बनते हैं उनकी बुकिंग करनी है तो आपको कई सारे अलग अलग पोर्टल पे जाके कई जगह पे आपको अपना रजिस्ट्रेशन वगैरह करना होता था। लेकिन ई संपदा पोर्टल से क्या होगा, आपको एक ही इसी ऐप के थ्रू ही आपको सारे पोर्टल जहाँ जहाँ आप करते थे सारे काम एक ही पोर्टल से हो जाएंगे। इससे ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी इंश्योर होगी, ये तो श्योर है ई संपदा ऐप से। साथ ही साथ जो गवर्नमेंट के हॉलीडेज़ होम हैं उनकी बुकिंग भी इससे हो जाएगी। साथ ही साथ अगर आपको किसी इवेंट के लिए वेन्यू बुक करना है जो कि गवर्नमेंट का है वो भी इसी से हो जाएगा। पहले क्या होता था, जो रसूखदार लोग होते थे उन्हीं को सिर्फ गवर्नमेंट का वेन्यू अलॉट हो सकता था, लेकिन अब ई संपदा ऐप के थ्रू कोई भी अप्लाई कर सकता है और उसे डेट बता दी जाएगी कब ये वेन्यू खाली है। इससे ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी इंश्योर होगी। ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा बी। ई संपदा ऐप का उद्देश्य भारत सरकार की संपदा सेवाएं को ट्रांसपेरेंसी तरीके से लोगों के लिए उपलब्ध कराना है। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। ये आज का लास्ट क्वेश्चन था। मिलते हैं नए Current Affairs के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Keep studying on learningbook. Thank you for watching this.